जूनियर और प्रामरी की तरह एक महत्वपूर स्रीज पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है शामान धन और जीएर एक तरह से देखा जाए यह स्रीज बेवीद और शामान धन के लिए एक महत्वपूर अंगर आपको सरकारी सिचक बनाने में या आउती महत्वपूर भूम का बादा करता है यह क्लास आपके लिए निसुन देशित में राश्चित में प्रदिन इल्डर निभी दुर्गेश पर फेश्बूक पेज यूटूब पर लाइक चलती है अगर आप पहले से सरकारी सिचक हैं तो आपके लिए जूनियर सिचक बढ़ती के तहरी और महत्वप पर आपके हजारों प्रश्चन तयार की जाएंगे क्योंकि प्रश्चन की व्याक्थात्मा खलोगी इस सिरीज को देखने के लिए सबसे पहले कॉपी कलम लेकर बैठिएगा साथी इस वीडियो की क्वाल्टी को आप अपने से बढ़ा कर रखेगा ताकि जब भी आप क्ला सब्सक्राइब करें और आप इसे बहुती आसान बहासा में ब्याक्था कर सकते हैं बता सकते हैं इन सभी के लिए यह पाउती महत्रपूर है तो जल्दी शेम मेरे पैरे से चेक सात्यों इस वीडियो को देखिए नहीं बलकि इस प्रश्चन का उत्तर भी बताएए आईए इस्पर हम बात करते हैं. यहां पर इसका संबंद उर्चाष नहीं है. गती से नहीं है. ध्वानी से नहीं है. इसका संबंद किश्च multip का थे हैं. प्रकास से है. अब आई इसके बारे में जानते हैं. प्रकास जो है. एक विद्दुत चुम्ब की विकरन होता है यह एक प्रगार का विद्दुत चुम्ब की विकरन होता है लिखना चाहर दो लिख लिजेगा क्योंकि यह आपके सेलेक्शन का सबसे बड़ा आधार है चुम्ब की विकिरन है विकिरन होता है और इसकी तरंग दिश्य तरंग दि अगर प्रशणा आज आई कि प्रकास का मूलकन जैंता इन ऑपका सब्सक्राइब इन उम्मीद कर रहा हूं या ऑपको समझे मैं अब कि लाले हपिनाला बैजानी है हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्णी की तरफ ठिक यह क्लास प्रद्यन राज साठे नव बजे इलर निक दुर्गेश पर निसुर्ग लाइब देशित में राश्टित में चलती है आप सुयम जुड़े और जुड़ेने के साथ साथ अप रादलो वाली रात्री खूले आकास वाली रात्री में गर्म होती है इसकी वजह क्या होगी जो भी साती इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं निसुर्ग लगनेवी दुर्गेश पर वें सभी साथी फटापर कॉमेंट करेंगे और कमेंट करेंगे दिए कि प्रस्ण का ज जबाब जरूर दीजेगा। जाहे गलत दीजेगा है यजी चलिए मैं आये आए हैं पर ध्खान से देखते हैं कि भादलों वाली तरी खूले आकास वाली र्ात्रिश गर्म होती है लिए इसका सबसे बड़ा कारण क्या होता है ड्रीन असर जी नहीं यह वैसित करन को बढ़ाता है और जो नस्तर में कमी जी नहीं यह सी अपसी की वाज़े से होता है शुर्यात इंसूलेशन यह भी नहीं होगा यह भी नहीं यह इस प्रकार बादलों वाले रात शोड़े की विकरन के उसमा आकास की और जाने की वज़ाए पित्वी पर लौट आती है जिससे पित्वी गर्म हो जाती है जैसे आप लोग हम लोग यहां रहते हैं अब यहां पर अगर घंगोर बादल चाजाएं जब बादल चाजाएंगे सबस्राइब कर दोड़ेंगा और तापमान की वज़े से गर्म हों जाएगा इसे कहते हैं पार्थियूृ विक्रण यही क्लिए को है ऐसे वेधनन है कि पहले बीडियो को शेर कर दें अगर अगर आप सद्रुकारी चिजक बनने के धहरी कर रहे हैं तो इस वीडियो को अपने 27 मित्रों तक शेयर जरू करें हम आगे बढ़ रहे हैं अगले पश्णे की तरफ अगला पश्णा आपके सामने है क्लास काफी बढ़ी होगी लेकिन आपके सेलेक्शन से बढ़ कर नहीं होगी इसलिए इस वीडियो के अनतक बने रहिएगा और अपने सभी साथी मित्रों को शेयर करते रहिएगा लेकिन यहाँ पर है भोजन की उर्जया मापा जाता है जी हाँ मेरे प्यारे से चक साथियो इस देश के निर्माताओं जल्दी से फटापट कमेंट करिएगा और कमेंट करके दियेगे पश्टने का जवाब दिजेगा यह वीडियो आप निसुल्क इलर निवित दुर्गेस पर लाइब देख रहे हैं तो जल्दी फटापट कमेंट करिए कि जो भोजन की उर्जया है वो किसमे मापी जाती है जल्दी से फटापट कमेंट करिएगा जो भी साथ इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं सभी साथी फटापट कमेंट करेंगे जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं अगर बुसेल की बात करें तो यह अनाज के आयतन है यह क्या होता है अनाज का आयतन अनाज का आयतन मापा जाता है साथ आज आज आपको एक नई चीज़ देखने को मिली शीखनों को मिली कि अनाज का आयतन किसमें मापा जाता है तो बुशेल में मापा जाता है अगर हैं आप पूछ दिया जाए ये होता है शूखा अनाज इसलिए इस प्रष्ण का शही बिकल्ब जो होगा वो भी होगा जिन साथियों ने जितने लोग भविस्त में सरकारी सिच्छक बढ़ने का शपना सोजोए हो वो ये बात जानते रहें कि इस प्रष्ण का ये सबसे उप्यक्त बिकल्ब होगा वह क्या होगा आपका वह होगा भी तो जल्दी से फटापट कमेंट करिएगा और जबाब दीजेगा क्या आपको एक समझ में आ गया अगर आ गया तो ये आपके लिए बहुती महत्वण क्लाश होगी बहुती यादगार क्लाश होने वाली है ठीक और किसी कोई दिक्कत हो कोई शमश्या हो तो कमेंट जरू करिएगा ये कि मेरा उद्देश्य है आपका सरक्सन चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं अगले पिश्ण की तरफ समझ मागया बूसेल याद रखिएगा ये आपको कही जल्दी किताबों में नहीं मिलेगा ये आपको इलेनी बिद्रगेश पर निसुल्क मिलेगा ठीक है चलिए चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं अगले पश्ट की तरफ अगला पश्ट पुनाप के सामने है यह वीडियो फेश्बूक पेज इलेनी बदरगेश यूटूब चनल इलेनी बदरगेश पन्निसुल्क आपके लिए लाइब देशित में राश्टित में चला है तो आपसे निवे अगर सरकारी सिचक बनने जाने जूनियर प्राम भी दोनों के लिए यह बहुती महत्तपून क्लास होगी बहुती महत्तपून लेक्चर होगी जी हां मेरे प्यारे सिचक साथियो अगर आप इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं तो जरूर कमेंट करिएगा जरूर क्योंक आज बहुत कुछ शीखने वाले हैं चलिए यहाँ पर अगर हम भुपाल गैस्त राजदी की बात करें तो एक मिक गैस्ति कौन सी एम आई सी इसका मतलब है मिक का मतलब मिथाइल आइसो साइनेट मेरा गला थोड़ा सा बैठा हुआ है ठीक है चलिए मिथाइल आइसो साइनेट लिए इस नमबर पर वर्ट्शेप करें आपको सारी जनगार मिल जाएगी ठीक है मिथाइल आइसो साइनेट है क्या होगा मिथाइल आइसो साइनेट तो मिथाइल आइसो साइनेट गैस थी आए इसकी बारे में जानते हैं यह यूनियन कर बाइट इंडिया लिम्टेड एक कितना सक्सेंद्र था इसे बोपाल में था बोपाल गैस्त राजदी यह दो से कि तीन दिशंबर रात में हुई थी कब हुई थी 1984 में कब हुई थी 1984 में यह 1984 हुई थी इसमें अनेक बैक्ति मारे गए थे इसलिए प्रस्ण का जो श्रही भी कलब होगा यह बहुत ही यूनिक प्रस्ण है और प्रहय परिक्षाओं में पूछा जाता है इसलिए मैंने इसके बारे में आपको बता दिया तक कि यहां से आपका जो कॉंसेप्ट है ने वह बहुत द्यादा क्लियर हो जब तक आपका कॉंसेप्ट क्लियर नहीं होगा हम कितना भी मैने से पहादे आपका चैन कहीं कहीं रुका रहेगा बाधित रहेगा ठीक है चली हम और आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण आपके शामने हैं एकदम आराम स से देखिएगा यह सेलेक्शन वाला प्रस्ण है और क्या आप लोग अगले दिन भी लाइव रहेंगे अगर आपको जूनियर सिच्छक बनना है या जूनियर का पधाना चाहरी बनना है या आपको सूपर प्रामरी पास करके सरकारी सिच्छक बनना है सभी के लिए हैं आपके तत्थे जो हैं उनको अच्छी तरह से डिफाइन करेंगे उन्हें पूरी तरह से हल करके आपके सामने रखेंगे सभी लोग फटा फट कमेंट करके बताएगा जितने लोग वीडियो को देख रहें देखें आयदे निक्त नमक खाना चाहिए क्योंकि इससे घेगा नमक होता है यह चटानी नमक होता है यह घेगा रोक से बचाओ करता है कि संसाधिक नमक क्या होती है बताएगी संसाधिक नमक को जानता है जी है अई इसके बारे बताते हैं यहाँ पर इस प्रिष्ण का उत्तर होगा शमुद्री नमक जो गलत है वही सही है मानि इस प्रिष्ण का जो शही भी कल्प होगा आपको भी लगाना पड़ेगा मानि भी हल करना पड़ेगा कहेंगे सर भी कैसे होगा चलिए उस विसे पर रक्तचाप हो सकता है इससे क्या हो सकता है लकवा लकवा नमक रोग हो सकता है रक्तचाप बढ़ सकती है इसलिए हमें खादी पदार्त हमें प्रदिन समुद्री नमक का प्रयोग नहीं करना चाहिए सेधा नमक में 65 प्रकार के प्राकितिक तक तो पाए जाते हैं जो हमारे बढ़ते हैं अगले पस्थे तरफ कोंसा साही सुमेलित नहीं है मनें तीन है और एक सुमेलित नहीं है अपको जबाब देना है कि निमनिखित में से क्लास से समन्म कोई करें चाहिए दो आप इस नंबर पर वाट्सैब करके जैनकारी Dosya ये जोनपूर जनपत के सिराजे हिंद से यह क्लास मेरे द्वारा निसुल चलती है ठीक है नई बैच आपकी दो तारिक से स्टार्ट हो रही है ठीक है चाहें आप यहां पर जूड़ सकते हैं सब्सक्राइब करके बाता है यह जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं जी है नेक्स्ट म मांसिख रोग मौन वेदए दिलता यहां पर स्टेस्ट न का उत्तर हाँ कैसे हैं लोग को ग्या सिभी नहीं होता यह भ। माइक्रो वैक्टिरिया मायक्रो बैक्टिरियम लिखना चाहां लिखनी ज जेग reminds pregnant तो बैक्टिरियम कि ट्यूबर कुलोशिस कुलोशिस ठीक है ट्यूबर कुलोशिस नामक जिवानुश सम्पमर्स होता है इससे मानुश सरी का फेफड़ा प्रभावित होता है खासी के साथ कप और रख निकलता है और अगर देखा जाए तो 1882 में 1882 में इसकी खोश किसने की ती रावट कोश ने किसने की थी रावट कोश ने इसकी खोश की थी और यह कहां के थे यह जर्मन के थे कहां के थे यह जर्मन के थे इसलिए इस प्रशन का उत्तर क्या होगा भी माने जो गलत है वही सही है आप सभी को जितने लोग यहां पर ध्यान दीजेगा यह वीडिय अगर आपको सरकारी से चख बनना है जूनियर प्रामरी के लिए तो काफी महत्वर प्रश्ण होगा हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्ण की तरह जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं शबी लोग फटा फट कमेंट करेंगे कमेंट करने के बाद दिये के प्रश् मेरे प्यारे से चक साती हो इसे देश के निर्माता हो अगर आप पहले सरकारी सिचक हैं तो भी आपके लिए वीडियो महत्पून है अगर अब सरकाई से अच्छक बनने के तयारी कर रहा है तो भी वीडियो आपके लिए पाउती महत्पून होने जा रहा है जल्दी से परावर कमेंट करिए देखे बिटामिन गलत है फोलिक इसिट से रट आलपा यह सवाल का अस्तर कठीन है क्योंकि कठनाई अस्तर लगातार बढ़ता जाएगा उस दशा में हम सब को कठनाई के आधार पर काम करना पड़ेगा ठीक है कोई दिकत किशिक को कोई को शमश्या हो तो जरू कमेंट कर सकता है हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रिश्ण के तरफ आपसे निवेदान है कि बीड़ों को लाइक करिएगा उसके बाद अपने शवी साथी मित्रों को शेयर जरू करिएगा यह क्लास प्रद्ने राज सौरह नो बजे इलने विदुर सैनल रोग होता है वह रिकेट को पता है क्या कौन सा रोग है रिकेट's होता है और शुरू को लाइब यहां दिज Lancey्या सब्सक्राइब कर बैठे हो अगर कि कलम लेकर बैठे हो ऑगर तो जरूर लिख लिएगा है जो मैं आक यह यह तो इक इस में होता है वई-शकों में होता है ध्यान दीजेगा बिटामिन डी की कमी बिटामिन B की कमीस यह मेरे पैले कि लोग के लिए कि Gs मäरा फिवरेट सब्जक्ट है कैल्सी फिराल है यह राट साड़े नो बजे निसुल का आपके लिए लाइब चलती है लेकिन अगर वरंदानता की बात करें अगर यहाँ पे आप सभी लोग जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं अगर वरंदानता की बात करेंगे यह अनवांसी रोग होता है इसमें जो रोगी होता है वह लाल रंग वह रानग इनमें बिभेद नहीं कर पाता है यह रोग पुरुस प्रभावित होता है इस्त्रियों में तभी होता है जब उनके दोनों गुरसूत यक्स-यक्स हो इस रोग की वाहग इस्तरियां होती है देखे दो बात होता है अगर वाहग की बात करे इसमें इस्तरी होती है अगर प्रभावित की बात करे ध्यान दीजेगा अजकल प्रशन का स्तर बढ़ रहा है प्रभावित देखे तो पूरुस होता है महिला कब होती है महिला में जब डबल एक्स होगा तब महिला प्रभावित होती है अन्यथा नहीं होती तो आप लोग समझ दीजिएगा क्यों कि यहां से आपके कई प्रशन तयार होंगे मेरी क्लास को पढ़ने के बाद जो सबसे बड़ा आपका फायदा है एक प्रशन के सब्सक्राइब दोनों के लिए निसुल का लाइब है देश हित में राष्ट हित में अगला प्रशनाप के लिए एक वरांद कलर ब्लाइंड पुरुष का विवा एक सामान इस्तरी से होता है जिसमें माता-पिता के दिश्ट भी सामान थी उनके बच्चे में वरांदता होन इसके घोड़े रेस में अच्छे लगते हैं खेत में नहीं और आप सभी रेस के घोड़े हैं जल्दी से फड़ा फट कॉमेंट करिएगा क्योंकि ऐसे प्रशनाप के परिक्षा में आते हैं अगर आपको सरकारी सिच्च बनना है तो आपको ऐसे प्रशनों को पहले से करूंगा इस बीडियो को आप लोग द्यान से देखिएगा लेकिन इसका उधिसय वही है कि अब की बार एक सिट हमार भशन दी जेगा इस सही ब्लब क्या होगा इसमें ओगा पक्चास परशन अई देखते हैं 50 प्रशन वालांदता का प्रभाव अगर लिंग शूत्र की बात करें अगर हम लिंग शूत्र की बात करें तो क्या होगा यक्स क्रोमोसों पर होता है किस पर यक्स क्रोमोसों पर एक प्रश्णाप का तयार हो गया पूरुस इससे अधिक प्रभावित होता है मैंने उपर बताया महिला तब प्रभावित होते हैं जब वड़ान्द होगा जबकि लड़किया वहाँ होती हैं इसलिए यह 50% होगा लड़का लड़की पैदा होने की शंभावना समान है इसलिए प्रिष्ण का शहुत तर्जु होगा यह क्या होगा 20 का राइट एंसर होगा ठिक यह क्लास के वर लाइब होगी इसलिए आप लोग ध मैं चली अगला पुशनाप के सामने है में है परत शमुत्र के अंदर शमुत्र के अंदर शंसार एंवं स्तिति आकलन के लिए प्रियुक के जाने वाला यंत्र क्या है tad शबी फटाबरिक करे के बदाईए जो लोग वीडियो को लाइट देख रहें है शमुत्र के अंदर संचार एंवं इस्तिती आकलन के परियोग के जाने वाला यंत्र क्या है वैसे हम यहाँ पे सभी यंत्रों के बारे में प्याश करनेंगे बताने का देखें यहाँ पे ध्यान दीजेगा हम लोग सभी प्रश्णों पर ध्यान देंगे सबी के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि रेस के गोड़े रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं देखिए, इस परशने का उत्तर आप लोगोने एक दम सही बताया है रडार जो लोग बता रहे हैं, देखिए, रडार क्या होता है यह Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y-Y- चुम्ब की विकिरण है यह क्या है विद्दु चुम्ब की विकरण है कि उत्सर्जन के आधार पर आप्टिकल प्रवर्धन के प्रिक्रिया के से प्रकात का उत्सर्जन करता है विकिरण के उत्सर्जन के आधार पर आप्टिकल प्रवर्धन धान से देखिएगा प्रकास का उत्सर्जन करता है लेकिन इस प्रश्ण का उत्तर जो होगा सोनार होगा प्रश्ण का उत्तर क्या होगा सोनार होगा प्रश्ण का सही विकल्प क्या है सोनार है सोनार कैसे होगा सोनार समुद्र के अंदर इस्ति जानने का प्लियोग क्या जाता है इस प्रश्ण का उत्तर होगा वह एश का राइ शरकनार का होताbon कि इस यरिदी से संभी और फरफ कमेंट करके जवाब दीजेगा imagine मैंने सोनार का फुल परफ वग्टम अजिसे कोई कमेंट करके बता है संफूनार का फूल उन्व होती हुब है यह साउं नेगिवेशन एंड रैंगिंग होती है ठीक है जी आ ही हाहन पना याद रखे घगा यहां किया है हाथ ऐसरे आंखिण होती है हम आगे बढ़ रहे हैं अगले परशण के तरफ अगला पस्ट आपके सामने है कम्प्यूटर की भासा 410 किस छेत्र में उप्योग की जाती है बहुत ही महत्पूर है तो जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं शबी साथी फटाफट कॉमेंट करेंगे कॉमेंट करके दिये के पश्टन का जबाब जरूर देंगे जी हाँ मेरी प्यारे से चक साथी हो किसे देश के निर्माता हो आप लोग जितने लोग वीडियो को देख रहे हैं सरकार से चक बनने के लिए या आपके लिए अहम और महत्तुपूर क्लास है मैं उमीद करता हूँ आप सभी लोग अपना फिड़ बैक जरूर देंगे और सवाल का जवाब भी देंगे सभी लोग फटापट कमेंड करिएगा जितनी लोग देख रहे हैं इसके बारे मैं पूरी तरह से ब्याख्खा करके बताऊंगा फाटन कम्प्यूटर की जो है एक उच अस्तरी भासा है कैसा है उच अस्तरी भासा है यह कैसी है यह उच अस्तरी भासा है इसका प्रियोग कम समय में गणती सुत्रों को हल करने में या बिज्ञान के च्छत्र में किया जाता है ये 1957 में बेकस के दौरा बेकस के दौरे क्या गया था ठीक है अगर बेवसाई के लिए देखा जाए तो कोबोल होता है अगर परिच्छा में कोबोल आ गया तो कोबोल जो होता है वो बेवसाई के लिए होता है ये क्या होता है बेवसाई के लिए होता है ठीक है ये जूनियर क के लिए बहुत कोड़ सामान इदन की सिरीज है यह हम आगे चल लें अगले पश्ण की तरफ चाहें तब इसकी स्कीन सोट कर सकते हैं एक्दम विस्तित पढ़ाऊंगा नोट्स बनाते चलिएगा वैसे टेलीग्राम पर सब कुछ मिलेगा लेकिन साथी साथ नोट्स जरू बन के सरसर्च करके इलर्नी में दुर्गेश पर जुड़ियांगी चाहें इस वीडियो को फेस्बूक पेच पर देखना हैं चाहें यूट्यूब पर जहां भी आप इसे निसुल्क लाइब देख रहे हैं आप इसे अपने साथी को शेयर करिएगा और टेलीग्राम पर डिस्क अधियुम का प्राची नुल्य त्री ऑ inead से प्राफ्थ होता है और यह यह जूर से संब्धित बंद हैं फैस이면 चैसरिक को मेंन करेंगे कमेंट और करके दिए कि पिसने का जवाब देंगे जी हाँ मेरे प्यारे से इच्चक साथी हो जो लोगी वीडियो को लाइप देख रहे हैं शबी साथी फटाबट कमेंट करेंगे कमेंट करके दिये के पश्चने का जबाब देंगे क्योंकि यहाँ आपके लिए काफी महत्यपूर है बताइए फटाबट कमेंट करके समझ माया महाभाद की रचना किष्चने की थी कमेंट करके बताइएगा पतनजली की महाभास तो तयार हो गया महाभाद की रचना किष्चने किया था शबी साथी कमेंट करके जरूर जबाब देंगे ठिक चलि हम आगे बढ़ रहे हैं अगले पश्ट की तरफ याद रखिएगा गैत्री मंत किसी देवता को समर्पीत है जरू बताएगा रिगिवेत के तीसरे मंडल में सही जबाब और यह है गैत्री मंत सूरी देवता को समर्पीत है अगला पश्ट आपके सामने वैदिक कर्मकांड होता का संबंद किस्ट है शबी लोग फटा-फट कमेंट करेंगे कमेंट करके दिए कि पश्ट का जबाब देंगे जितने भी साथी इस वीडियो को लाइप देख रहे हैं यह कि मेरा उदेश्य है आपका सेलेक्शन यह कि एक नाम से जानते हैं और होत्र की इसे हम होत्र के नाम से भी जानते हैं और यहां पर करते हुए इस तुति करना अगर यहां पर कुछ लोग बता रहें कि साम्वेत में करता को इए यहां पर देख जाये के mix क्या है उदात्र कहते है अगर यजूरवेत की बात करिया जाए यजूरवेत में हर्द्रुवेत कहते हैं हूं कि और अगर हम अर्थवेत मनत्रों को उचारण करने पुछा रहा है इस प्रकार हमने देखा इस प्रस्टे का जो शही भी कल्ब होगा अब की बाहर एक सीथ हमार प्रद्द्र राज सभे नो बजे जुनियर प्रामरी के लिए सिछक की अभी शामान दिन की सिर्फ चल लएए जल्दी आपको अगामी दो तारिक से आपके लिए सा साइन्स के साथ साथ आज का भी अलग दो अनिक अच्छा है आपके संचाली होंगी ठीक है चलिए हम आगे बढ़ना इसकी स्कीन सोट मत करिएगा लिखते चलीगा बहतरी नोट्स आपके त्यार होगी जब आप सरकारी से चक बनने के लिए जाएंगे एक बारी विजन करें सब्सक्राइब करिएगा एक बार जारा कंफर्म करेंगा मेरी आवाज साफ आ रही है सब T सब लोग फटापर कमेंट करें के बता हिए बात वीडियो को लाइक देख रहे हैं लोग देख रहे हैं तक गौल गुंबत किसे अब कलपित है यार एक बार वीडियो को शेयर करिएगा पैसे नहीं कटेंगे आपके लोगों तो पूछाईएगा, यकीन मानिए, मेरा गला बेठा हुआ, इसलिए आवाद आपको थोड़ा सा आजीब शारा होगा यकीन मानिए, मैं आपको सेलेक्सन तक जरूर लेके जाओंगा अभी आपके पास एक लंबा शुमाय है, इस सौटम में अपनी तैरी कर सकते हैं, बस प्रद्य रात को साड़े 9 बजे लाइब आ जाईएगा देखिए, इस प्रद्य आगर उप्तर हमें देखना है, कि गोल गुमबच के बारे में, तो जो गोल गुमबच है, यह किसने बनवाय था? तो यह दाबुल के याकूत ने, कैसे? यह बीजापूर में है, गोल गुमबच कहा पर है? यह बीजापूर में है, पहले बार तो गोल गुमबच है कहा पर? यह बीजापूर में, यह बीजापूर में, सुल्तान कौन था? मुहम्मद आदिल सा था, अगर सुल्तान की बात क रहे हैं कि अगर आपको सेलेक्शन लेना है तो बहुत ही मेहनत करना पड़ेगा और रेस के घोड़े ही रेस में तो अच्छे लगते हैं मेरी राइटिंग टोड़ी से गड़ बड़ है और लेप्टॉप लिखने में दिक्कत होती आदिल साथ ठीक है यह मगबरा है जो कहां है बीजापुर में बीजापुर कहां पता कि वह करनाटक में है यह करनाटक में और इसका रचना अगर देखा जाए कौन था दाबूल के याकोड था कुछ लोग बता रहे थे उस्ताद अहमद लाहोरी इसने ताजमहर जो आगरा में अंगरा है यह ताज महल बनवाए था ताज महल कहां पर आगरा में यहां पर प्रस्ण का उत्तर जो होगा वो डी होगा दाभूल के याकूत सुल्तान गौंद मुहम्मद आदिल सा बीजापुर कहां पर करनाटक में है इसलिए सभी लोग ध्यांज दिखेगा उस्ताथ अमध लाहौरी जो था वो ताज महल कल्पित किया था इसलिए इस प्रस्ण का जो ही मिकल्प होगा वर डी होगा क्या आप लोग को समझ में आ गया जो वीडियो को लाइप देख रहें सब्सक्राइब करके बताईएगा अभी अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो जल्दी आपके लिए स जरूर करिएगा अगला है आपके सामने प्रस्ण किस गुरू शीक समुदाय का एक अभीन अंग लंगर को बनाया जी हां मेरे प्यारे से चक साथियो जरूर कमेंट करके बताईएगा कि लंगर को किसने बनाया जितने भी साथी वीडियो को लाइप देख रहे हैं सभी साथ लोग कमेंट जरू करेगा कि सभी क्लासी पूरी सामाने दें जी अजी के है और वह जो परिच्छा वाले प्रस्ण में किस गुरू ने सिख समुदाय का एक अभीनांग लंगर को बनाया आए यहां पर प्रस्ण को पढ़ेंगे और इस प्रस्ण का उत्तर होगा गुरू अम लंगर सब्द का निराकारिदिष्ट कौन से लिया गया है यह 15 सदी में तीसरे गुरू यह कौन से थे यह थार्ड़ गूरू थे ठीक यह धार्मिक अंदिविश्वास रूड़ी बात जात पात उचनीत को समाप्त करने के लिए यह व्यूस्ता समाप्त की गई थी सभी वह शोने अमरीज शर बनवाय था कौन सा अमरीज़ तीछ डिक है कि अम्रीज शर शहर बनाय था शहर तो गुरू रमदास के लिए उत्तर जो आ है वह उसका उत्तर क्या होगा और अमरी सरसर लेकिन इस प्रस्थने का जो सही भी कल्ब होगा वह आपको होगा भी यह जातिपाद धर्म रूड़ी बात्ता अंदिविश्वास उच नीच इसको समाप्त करने के लिए एक साथ ठीक है लंगर अमर रहेगा लंगर अमर रहेगा मनें अमर दाशने कब पंद्रावी सदी में अंद्रावी शदी में तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए इससे बहतर अगर कोई पढ़ा देना सरकारी सिचक बनाने के लिए जोनियर और प्रामरी सुपर्टेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा हम आग अगले कच्छाइं स्टार्ट हो जाएंगे कालन कुर्म में अस्थापित करना है कहां पर खुर्रम का बिद्रों चौसा का युद्ध धर्मत का युद्ध खुसरों का बिद्रों अब प्रश्न का अस्तर उतना आसान नहीं आता जितना हम लोग समझते हैं अब कठनाई अस् है के शतर बढ़ता जायगा तो कहीं करने आपको महनत करने की श्हमता को बढ़ाना पड़ेगा जिएक सिठ हमार अब की बार एक सिठ हमार अगर सरकारी सब्सक्राइब दाना है तो आपकी स्यूद्ध हैं वे настроche सकता हूं बाकि आपकी मरजी आप सेयर करें या ना करें अ कि हम बस कहने तक कहीं तो दिखा रहे हैं बाकि आपकी इच्छा है मैं भी आपकी तरह हूं जिते भी गभर्मेंट से इच्छक देखनें वो भी सेयर कर देंगे चलिए ठीक है आई यह मैं इस पूरा चर्चा करता हूँ देखें खुर्रम का बिद्रो खुर्रम का बिद्रो कब हुआ था 1630 में यह हुआ था 1630 में ठीक अगर चौसा की यह दिखी बात करें तो यह हुमाईय और सिर्शा की बीच हुआ था 1549 में किसके बीच हुद इंपॉर्टेंट है यह हुमाईय और सिर्शा ठीक है हुमाईय और सिर्शा की बीच हुआ था धर्मत का युद्ध धर्मत का युद्ध जो है यह 1658 में लड़ा गया था लेकिन खुसरो का बिद्रो यह 1606 में था यह अगबर के मगबरे के यात्रा के बहाने आगरा से भाग निकला था ठीक है और बिद्रो कर देती याद रखेगा जो खुसरो था यह क्या किया था यह अगबर के मगबरे के यात्रा के बहाने आगरा से निकला था ये इसकी डेट मुझे तोड़ा confirm नहीं है सायच शाप प्रेहल था एक बार आप लोग देख लीजेगा शाप प्रेहल के दिन ये क्या करता है ये अगबर के मगबरे की यात्रा के बहाने क्या करता है आगरा से निकल जाता है फिर आगे चलकर बिद्रो करता है तो आप लोग बताईए इस हिसाप से इस प्रेहल का उत्तर क्या होगा डी होगा क्या होगा इसके आधार पर इस प्रेहल का जो श्रही बिकल्प होगा वह डी होगा समझ मैं आप लोग को जो लोग बिडियो को लाइब देख रहे हैं वे शभी साथी ध्यान से प्रश्ण को देखें ठीक चली हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्ण की तरफ अगर आप सरकारी से चक देख रहे हैं तो लोगों थपऊ चाहिएगा अगला है किसको भारती बुन जागरण का पिता कहा जाता है तो जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं जल्दी से कमेंट करेंगे कमेंट करने के बाद ये के प्रश्ण का जबाब लाइब देख रहे हैं सबी साथी पड़ापट कमेंट करिएगा वो पूरी तरह से की लियर हो जैंए अगे करके इस पहले इस पोच्झन आप ज्या लेते हैं इस प्रशनिक का उततर हैं राजाराम मुहन रहे हैं कौन है राजाराम मोहन रहे इसे भारती पुण्रणागन का पिता कहा जाता है इनके नवीन विचार के कारण इन्हें भारती राष्टबात का पैगंबर कहते हैं भारती राष्टबात का जनक कहते हैं आदनी भारत का पिता युगदूद भी कहते हैं अगर आईए इनकी उपनाम जानते हैं इनके हम लोग कुछ उपनाम जानते हैं एक एक करके उपनाम हम लिख रहा है ठीक है इन्हें युग दूद कहते हैं इन्हें ही हम युग दूद के नाम से जानते हैं लिखते चलिएगा राजा रामोहन रागों युग दूद कहते हैं इन्हें हम भारती राष्टवाद का पैंगंबर भारती राष्टवाद भारती राष्टुबाद का इन्हें क्या क्या कहते हैं जहां से दिखिएगा भारती राष्टुबाद का जैनक कहते हैं पैगंबर कहते हैं ये सारए यूनिक प्रेशन है पूरा जो आपको एक बार में ही पता चल जाए tournaments ठीक फिर यहां पर देखेंगे इन्हें आधुनिक भारत का पिता कहते हैं अधुनिक भारत का पिता कहते हैं ठीक है पिता कहते हैं लेकिन द्यारन सरस्वती के बारे में थोड़ा बाते जान लेते हैं थोड़ा अलग कर लेते हैं यह द्यारन सरस्वती जो है अगर इनका देखा जाए तो इनका मूल नाम मूल संकर था इनका मूल नाम क्या था मूल संकर एक प्रश्णा पर तयार हो गया कि दयानन सर्श्वती की मूल नाम क्या था तो जी हां दयानन सर्श्वती का मूल नाम ठीक है मूल संकर था और राजा क्युपादी अकबर दुति ने दी थी अकबर दुति ने ठीक है मूल संकर था इन्होंने 1875 में पता क्या किया था आर्य समाज कहां पर मुंबई में अस्थापित किया था इनकी प्रमक पुस्तक जो है अगर इनकी पुस्तक की बात की जाए बहुत इंपॉर्टेंट आपके पर इच्छा के लिए लिख लीजेगा सत्यार्थ प्रकास सत्यार्थ प्रकास सत्यार्थ प्रकाश इसकी जो प्रमुप पुस्तक है वो सत्यार्थ प्रकाश है ठीक और आगे चलते हैं हम स्वामी भी ये कंदन के बारे में पढ़ते हैं नहीं यहां पर रामकिन प्रवहंस के बारे में थोड़ा से मोग पढ़ लेते हैं यहां महान संत विचारक थे इनके बच्पन का नाम गंगाधर था धान दीजेगा इनके बच्पन गनाम पर बच्पन का नाव इंपॉटेंट है यह पूछेगा गंगाधर एक प्रसनाव के परिच्छा में आप जरूर आएगा गंगाधर अगर इनके सिस्ट देखा जाए इनका सिस्ट जो है आगे हम लोग पढ़ने जा रहे हैं शिष्य हैं बीवेकानन्द कौन थे बीवेकानन्द थे हैं इनके क्या थे शिस्ट थे अब हम और आगे चलते हैं सब लोग शेयर जरू करेम इनका मूल न defending इनका मूल ने कि अ किसी को पता किंगा तक नेंड्र कर नेंद्र ह्तम कि इनका पूरा न जो नहीं इन्हों यह 2 2 2 3 सम्हेलन भाग लिया था सिखांग में किसी को पता है कब यह था 1893 में कहां पर विश्व धर्म सम्हेलन इसी से तो यह प्रशिद हुए विश्व धर्म विश्व धर्म सम्हेलन में ठीक है यहाँ यह बात आप लोग को पता हो न चाहिए इनके गुरु का नम क्या था रामकिर परमंस था और इनके जन्देवस पर राष्टी युवा दिवस मनाया जाता है 12 जन्वरी राष्टी युवा दिवस मनाया जाता है ठीक है लिखते चलेगा और यह शिकागों हुआ था यह मेरिका में है ठीक के लियर हुआ रामकिष्मिशन अच्छा रामकिष्मिशन अठास तान्वें लिख लेजेगा अच्छे अठारह सो शंतान्वे में राम किष्ण मिशन ठीक और किसी कोई दिक्कत हो को समस्वत बताइएगा राजारा मुहर नाया ने एक प्रमुख चीज के स्थापना कि किसी को पता है क्या जो लो वीडियो को लाइब देख रहे हैं ब्रम समाज ब्रह्म समाज का वाया था किसी पता है थिक तो चलिए हम आगे बढ़ रहा है इस वीडियो को अपने सभी साथियों को शेयर कर दिए जो लोग वीडियो को लाइब देख रहा है इतना कर सकते हैं अगर इससे बहतर कोई सामान द्यान सिच्छक भरती जूनियर और प्रामरी के दीचेगा शबी लोग जितने लोग वीडियो को लाइक देख रहें इस वीडियो को चाहिए अपनी स्कीन सौट रख लें चाहिए वीडियो को अपने शाथी मत्रों को शेयर कर दें लेकिन यकीन मानिएगा यह वीडियो आपके लिए होती महत्यपूर्ण है जी हां इससे बहतर सायद ही कोई ब्याख्या करके पढ़ा पाएगा जिसकी थेरी तयार होगी वही तना बहतर ब्याख्या कर पाएगा ठीक कि समझ मारेक नहीं है आप लोग को हम आगे बटा के लिए पश्ण की तरफ अगला पश्ण है पंजाब के स्रीक उपासी किसको दी गई थी सबी लोग फटापट कॉमेंट करिएगा जित्ते लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं सबी साथी देखिए आउनलेंग क्लास से नोट से संबंद में आपको कोई जानकरी चाहिए अब 630634367 से ले स अब ले सकते हैं चाहे आप ईपेटेट, सीटेट, सुपर्टेट, सिच्छकभरती, जूनियर, प्रामरी, क्लास, नोट, प्रैक्टिस, सब कुछ यहाँ पर है और टेलीग्राम पर ज़रू जुड़े रहे हैं पंजाब किसरी कुपादी किसको दी गई थी यार आप लोग वीडियो को शेयर नहीं कर रहे हैं चली यहाँ पर होगा लाला राजपत्रा है क्या होगा लाला राजपत्रा है इन्हें संजीट पंजाब के प्रभाव साली कांग्रिस नेता थे समासोधारक थे गरंदल के नेता थे बन्दे मातरा नामक अधց मासिक पत्रिका के संपादक रहे हैं शाइमन कमिसन का विरोध करते हुए लाठी की परहर से से इनके बित्ती उई थी। इसका शाइमन कमिसन・क मिसन के विरोध लाठी से कर गते है मारते मारते इनकी मृत्ति हो गए थी अगर इनकी एक पत्रिका है मासिक पत्रिका लिख लीजेगा इनकी है मासिक मैं पूरा लिखवा दे रहा हूं पत्रिका बहुत इंपॉर्टेंड है बंदे मात्रम बहुत इंपॉर्टेंड है इसलिए मैं लिखवा दे रहा हूं बंदे म कि यहां से चाहें इसकी इंसोट कर सकते हैं आप लोग अगर आपको लग रहा है में बहतर पढ़ा रहा हूं अगर आप इससे संतुष्ठ है जरूर वीडियो को शेयर करिएगा अगर आप संतुष्ठ है तब नहीं है तो कोई बात नहीं यह निशुल्क है आपके लिए आपको सरकारी सिचक बनाने के लिए अगर आप पहले सरकारी सिचक है तो फिर से आउर आगे बढ़ते हैं अब देखिए भगा सिंग के बारे में जान लेते हैं थोड़ी सी बात में लाला हर्दयाल के बारे में बात कर लेते हैं यहां से एक करांदिकारी थे इन्होंने गदर पार्टी की अस्थापना किया था और किसके साथ मिलते पता है सोहन सिंह भाकना यह प्रशन पूछा जाता है शोहन सिंह भाकना जून 1913 ठिक हम आगे चलते हैं रणजीत सिंह के बारे में जानते लिएगा यह सिक समराज के प्रसिद्ध राजात है यह सेरे पंजाब के नाम से जानते थे शेरे पंजाब इन्हे शेरे पंजाब शेरे पंजाब के नाम से यह जाने जाते हैं ठिक यह आप जानते रहेगा सबी लोग चाहे तो इस किंसोर्ट कर लिजेगा और इनके बारे में तो आगे हम लोग पढ़ेंगी क्या से भी प्रशन आने वाला है भगस सिंग सुग्दे और राजग्युरू को फासे वेती सहि दियोस मना जाता है ठीक चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रशन की तरफ किलियर किसी को वीडियो को शेयर करिये हैं बार-बार आपसे कह रहे हैं लोगों तो पोचा यह कर भला तो हो बाला अगला प्रशन आपके सामने हैं नीचे स्वाधिनता संग्रामी उता उनक यह कौन सा जोड़ा गलत है आपको गलत बताना है तीन सही है एक गलत है जो लोग वीडियो को लाइफ देख रहे हैं कॉमेंट जरू करिएगा जितने भी साथी वीडियो को ईलने भी दुर्गेश पर फेश्बुक के यूटूब पर निसूल का लाइफ देख रहे हैं जल्दी से फटाबर कमेंट करेंगा अब बताइए बताइए पटाबर अब जो लोग वीडियो को लाइफ देख रहे हैं जल्दी से फटाबर कमेंट करें आईए इस विसे ने में लग थोड़ा सा अच्छे से बात करेंगे यहां पर अहां देखें मौलोना आजात का लाम अल हिला इंपोर्टन्ट है रट लीजेगा लोकमान तिलक के सिरी सही है जाला लेसुन नेशनल हेराल्ड बहुत इंपोर्टन्ट है महत्मा गंदी दब पाइनियर ये कलत है क्यों कि अगर पाइनियर की बात करें तो जार्ज एलेन है जार्ज एलेन है और महत्मा गंदी का दिखा जाए तो भीया हरिजेन है फिर यंग इंडिया है ठीक है तो चाहे तब इसकी स्कीन सोट क्लिक कर लीजेगा इसलिए इस प्रशन का उत्तर जो गलत है वही सही है तो डीस का राइट एंसवर होगा तो जितने साथियों उन्हें इस्ट्पश्ण का उत्तर डी लगाया है उसकुष्ण वीडियो को लाइव सभी साथिम इस वेडियो को लाइब डेख रहे हैं जो लोग वीटियो गया है जितने लोग सरकारी से चक बनने के त्यारी कर रहे हैं जूनियर से चक प्रामरी से चक उनके लिए महत्वपून क्लास है कौन भारती करांती की मा क्यालाती है GS, Science Work, Color Work दोनों के लिए महत्वपून है तो जल्दी से वड़ाबट कमेंट करिए कौन भारती करांती की मा क्यालाती है आईए इस कुम्राइरे में बहुत ही ब्याक्यात्मा गृप से आपको पताने जा रहा हूँ चाहाए इस वीडियो को फेश्बुक पे देख रहे हैं चाहाए यूट्यूब पे देख रहे हैं कहीं भी देख रहे हैं लोगों तक पुछाएगा कौन भारती क्रांति की मा कहाती है। बहुत इंपॉर्टेन प्रस्ण है आपके लिए। दीखिए। सभी लोगों इसका उत्तर बताया है। भीका जी रुस्तम कामा को भारती क्रांतिकारी की मा कहते है। यह पार्सी परिवार में इनका जन्म हुआ था। यह क्रांतिकारी राष्टवाद की समर्तत थी। इन्होंने यूरोप अमेरिका में क्रांतिक संचालत किया। जिन्यमा से बंदे मात्रम पत्रिका इन्होंने भी निकाला था। पर्थम भारती जन्डे को फाराया था। जिनका डिजाइन इन्हों स्वम बनाया था। जिसका डिजाइन इन्होंने बनाया था। भीका जी नहीं बनाया था। एक प्रश्रण आ रहा है पंडिता रवागई। एकर रवागई के बारें बतादे। जो पंडिता रमाबाई हैं यह पहली महिला थी जिन्हें क्लगत्ता पिस्विद्याले के संखाय दवारा शंस्कीत बिद्वान और स्वस्वती के रोप में पंडिता के उपाध ही मिली थी स्वतंता शंगराम के बारे में दोनों के बारे में एक के करके हम लोग पढ़ेंगे हम लोग पंडिता के क्लगत्ता पिस्विद्याले के संखाय दवारा शंस्कीत बिद्वान और स्वस्वती के रोप में इन्हें पंडिता की उपाध ही मिली थी स्वाजी नाडू और रेनी विसेंट के बारे में अभी कुछदर के बाद हम आगे इसके बारे में डिश्कस करेंगे हम आगे बढ़ रहे हैं अगले पश्ण की तरफ अगला पश्ण आपके तरफ स्वतंता शंगराम के बिद्रों को कुछनने के लिए लखनों में कौन बिटी साधिकारी था शबी साथी फटाफट कमेंट करेंगे बताईए सबी जितने लोग वीडियो लाइब देख रहे हैं यह जी एसी क्लास है प्रद्दिन राज साढ़े नो बजे इलनी बिदुर्गे से सभी साथी जोड़ सकते हैं सभी फटापट कमेंट करके बताइए का जितनी लोग वीडियो को देख रहे हैं सभी साथी देखें मैं अच्छे से बैक्ठा करके पढ़ा रहा हूं सभी दोग ध्यान से देखेंगा लखनों में 800 तान की बिद्रों के बारे में अगर दिखा सद्गम हजर अक媞ा तो बताइए क Holmes कहूं किया था मिभी भी अचर्ट महर थे बेगम हजरत मौर इन्होंने क्या किया था लखनो का है नेत्र तो किया था लेकिन एगर निकोल सहर्षन की बात की जाए निकोल हर्सन दिल्ली का कहा का दिल्ली को दमन किया था दमन लेकिन लेकिन अगर यहां पर देखा जाए यहां के नित्यत करता कौन था जान दिजेगा बहदूर सा जफर बहदूर सा जफर और बक्त खा भी थे कहीं कहीं आपको साथ में थे न बक्त खा ठीक अब हिरोज जान दिजेगा हिरोज की बात किया जाए तुझी हिरोज था छासि इसम्हें जासी को दबाया था नित्यत करता कों थाu रानी लक्ष्मी भाइफी करनन proninके बारे माइद देख लेते हैं च्छिक regarder था कि यह का दबायत को था प्रियागराज को प्रियागराजरतात इलहाबाद का दमन किया था नितुत करता कौन थे यहां का लियाकत अली लियाकत अली थे कौन थे लियाकत अली थे ठीक यह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जितने लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं मैंने चारों भी कल्ब को समझा दिया अगर आपको लग रहा है किससे बहतर कोई पढ़ा सकता है तो भीया आप उनसे जरूर जुड़ियेगा जितने लोग इन वीडियो को लाइक और शेयर किया है इस सवर कर अगली से चकभणती में उनका एक पद जरूर फिक्स हो हम आगे बढ़ रहे हैं देखे जगदीशपूर को कुमवर सिंग थे कायम अध्या के मौलवी हब अमदुल्ला थे ठिक हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्ण के तरफ सभी लोग वीडियो सेर कर दीजेगा कितनी वार आप लोग से कहें इसकी इंसाट क्लिक कर लिजेगा ध्यान दीजेगा आप लोग शम्मिदाहान के किस अनुच्छेत के अंतरगत नियालो द्वारा शंसत की करवाही जाच करना प्रतिबंधित किया गया है तो मैंने अप से पहले बताया अगर आपको सरकारी से चक बनना है तो परिच्छा का अस्तर बढ़ना होगा जी हाँ अगर आप परिच्छा का अस्तर नहीं बढ़ा पाएंगे तो हमारे आप के लिए पढ़ने में बहुती समस्ष्या आएगी तो यकीन मानिए आप चरूर सेलेक्शन लेंगे इसी चैनल के साथ निसुल चाहे आप इसे फेस्बूक के देख रहे हैं चाहे यूटुब से राष्टित में देशित में आपके लिए चल्ला है आकानपुर के नाना साप सही है चलिए आई यहां पर लोग भात करते हैं सभी सातियों के साथ मिल कर देखिए इस प्रश्टिकाद सही भी करप होगा अनुचेद 122 122 अगर 123 होता तब अनुचेद 123 और 213 होता तब यह दोनों अध्यादेश हैं यह दोनों क्या हैं अध्यादेश हैं फर कितना है यह राष्टपती है और यह राज्जिपाल है है यह दोनुचेद 122 फिर 123 फिर 230 227 क्या किसी को बता है 127 तदर्ध नयादिश तदर्ध नयादिश की नुगती द्हान से लिखना चाहां लिखेगे लिख़ाते हैं तदर्ध नयादिश की नुगती कि लिखेंगे लुक्ति एक सोचपविस में क्या है कारे कारी कारे कारी मुख्य नहीं आधिश ठीक समझ मारा ना नहीं यार यह सुप्रीम कोट में होता है यह क्यों एक सोन तारीस क्या है कोई कमेंट गर बता है एक सोन तारीस क्या है रिट रिट की सक्ति की व्रिद्धी यह सी सुप्रीम कोट यह चारो के अलावा मैंने सिप्जा दिया जहां से दिखिएगा सभी लोग इस परस्ट का जो उत्तर होगा वह तो बी होगा लेकिन हमने इसके चारो भी कर्म को बता दिया 149 में रिट की व्रिद्धी को बाहर करने की सक्ति है सुप्रीम कोट 127 तदध नादेश की नुक्ती 126 कारिकारी मुख्य नादेश 122 समिदान के अंतरकत नियालो दौरा संसत की करवाई को जांच करना पजबंधित किया गया 123 अध्यादेश 213 अध्यादेश 213 अध्यादे जी हां मेरे पैरे सिच्चक साथी इस पशने का उत्तर भी होगा शबी लोग फटाफट वीडियो को शबी साथी ग्रूप में शेयर करें जो सरकारी सिच्चक बनने का सपना सजोय है जूनियर प्रामरी दोनों के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं के लिए पशनी की तरफ इसक चाहिए फेस्बुक पे चाहिए यूटूब पे जहां इस वीडियो को निश्वल का आप लाइब देख रहे हैं चली बताइए सभी लूप फटाबट कमेंट करके कि यह हमने बना दिया संसद संसद में यहां पर राष्टपती होता है यहां पर लोग सभा होता है यहां पर राजय सभा होता है ठीट अब यहां पर आपको यह जानना है कि किसका अध्यच उस सदन का सदश नहीं होता तो आपको पता होना चाहिए कि संसद जो है यह कहा है यह अनुचेद यह अनुचेद उन्यासी में मैंने छोड़ा दर ट्रिक पढ़ाया आपको लोग को मैं पढ़ा दे रहा हूं सरल शरल शर से संसद शर से क्या है संसद यह अनुचेद उन्यासी रसे है राज सभा राज शभा अनुचेद असी लसे लोग सभा लोग सभा अनुचेद इक्यासी तो अनुचेद उन्यासी असी तो अनुचेद उन्यासी असी तीक है यह आपको याद होगा ना ठीक अब यहाँ पे लोकसभा का सदस्य जो होता है यह लोकसभा का सदस्य होता है लेकिन जो राजसभा का परसभापती होता है यह भारत का उपराश्टपती होता है यह कौन होता है भारत का उपराश्टपती होता है और इसका सदन नहीं होता यहां बिद्धान देना है राश्वा का ध्यच यह सभापती गैर सदत होता है यह भारत का उपराश्वा का पदिन सभापती होता है लेकिन यह राश्वा का सदस नहीं होता भारते समिधान में उपराश्वा पति की बिवस्ता की गई है जब किसी कारण से राश्वा पति का कि राज सभागा किलियर सबी लोग फटावट कॉमेंट करिएगा जितने लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं क्या सारे कॉंसेट किलियर हो गए यह इससे बहतर भी कोई आपको पढ़ा देगा क्योंकि सरकारी से इच्छक बनना उतना असान नहीं है अब की बार एक स फास्ट पढ़ाओं को चीजे छूटती जाएंगे मैं चाह रहा हूं कि कोई भी चीज आपके छूटने ना पाए अगला है राजस्व्यत अथा राजस्व आयकांतर क्या क्या लाइब सभी लोग फटावट कॉमेंट करेंगे कॉमेंट करके दिए के प्रश्न का जवाब द लिएगा जी है मेरे प्यारे से इच्चक साथी हो कि किसी को डाउट कोई समस्या चलिए इसके बारे हम लोग जानते हैं इस प्रश्न को जो ही पी कल्प होगा वह होगा कि क्या होगा बताईए राजस्व व्याई तथा राजस्व आयकांतर क्या क्या है कमेंट जरू करिएगा चाहे जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं सबी सात्यों से निवेदन है कि जबाब जरू दीजेगा चाहे गलत चाहे शही सभी लोग जरू कमेंट कर बताईएगा देखे यहाँ पर होगा राजस्व गाटा क्या होगा राजस्व गाटा होगा Reports या किसे देखे दिहान सिक्वम समझीयागा ति राजय से गाट है 않은 खाते गाटत सम्री नहीं किया जाता है चालू खाते गाटा होता है यह है अलप्रकालियु भोग की प्रविति को दर्षाता है अगला पस्टना आपके सामने है भारत की बिदेशी मुद्रा अधिक्तम इश्मद में खर्च करती है सभी लोग फड़ा फड़ कोमेंट करेंगे जित्ते लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं कि सभी साथ ही चाहिए फेश्बूक पर लाइब देख रहा हैं यूटूब पर देख रहा हैं सबसे ज़्यादा अधिक्तम पूजी पेट्रोलियम पर होता है ठीक सबसे ज़्यादा अधिक्तम पूजी पेट्रोलियम पर होता है ठीक है इसलिए इसका उत्तर क्या होगा बी हम आगे बढ़ रहे हैं अगले पश्चन की तरफ अगला है प्रच्छन नया चिपी बरुजगारी क्या है सभी लोग फटा-फट कॉमेंट करेंगे आप ठीक सभी फटा-फट कमेंट करके बताइए आप सब्सक्राइए को लाइफ लाइफ करिएगा के प्रच्छन नया चिपी परुजगारी का पंधारां क्या होता है लेकिए आईस पीसे में बात करते हैं परचन्य चिपी पर रुजगारी का जो पड़ाम होता है वह अनुत पादा करमचारियों के संख्या में ब्रिद्धी होती है आईस के एक्जांपर लेते हैं जैसे यहाँ पर हमारा एक खेत है यह हमारा क्या है खेत है इस खेत में हमें क् 15 मजदूर हैं कितने मजदूर हैं 15 मजदूर हैं अगर 15 मजदूर की जगह हम 10 मजदूर लगा दे कितने 10 मजदूर लगा दे क्या इसके उत्पादन में कोई अंतर होगा अगर हम 15 की जगह हम इसमें 10 मजदूर लगा दे क्या इसके उत्पादन में कोई कमी या ब्रिद्धी हो क्या कि इसके उत्पादन में ब्रिद्री होकी कोई नहीं होगा इसके मज़्दूर बढ़ाएं या घटा है इसको पादन बृद्र या कमी नहीं होगी लेकिन उकर भीकिन यहां पे ध्यान दीजैगा समय ज्यादा लगे जब समय जादा लगेगा नहीं होगा इसके उत्पादर में कोई प्रभावित नहीं पड़ेगा मतलब इतने लोग थालतू लगया इसलिए इसे चिपी बेरोजगारी कहते हैं कौन सी चिपी बेरोजगारी के नाम से जानते हैं ठीक है हम आगे बढ़ रहे हैं अगले पश्च आवाज घड़ बने लेकिन आपके क्लास मेरी आवाज से ज़्यादा महत्रपोन है इसकी इंसोट क्लिक कर लीजिएगा जनगर्णा 2011 के नुशार किस किसासी प्रदेश कि जनसंक्या ब्रिद्धिदर सबसे ज्यादा रहे अभी नहीं जनगर्णा हुई है उसकी नहीं इसकी पहले 2011 बतेगेगा देखें दादर नगर हविली अब दादर नगर हविली को दौट प्लस दमन एवं दूइब को मिला दिया गया है कब 26 जन्वरी 2020 को अब संग्सासी प्रदेश की संख्या कितनी किसी को पता है पहले साथ थी दो बढ़ा जम्मु कस्मिरो लद्धा पांच अगस्त 2019 को फिर ये घड़ गया माइनस से अब वर्तमान में आठ है कितने हैं आठ है इसक्रिश्ने का जो शही भी कल्ब होगा ये तिरपंदस मलो साथ चेया है यहां पर कितना है ये किरपंदस मलो साथ चेया अध है इसलिए परष्ण गया इसले शही भी कल्प होगा वो सी होगा अब के सभी प्रद्धिस कितने है अब आठ है कि कि दादन अगर हLD को मिला सका इंकी संभी राजधानी इन दोनों की राजधानी क्या है बता ऐई है लम इन राज जी कितने पता किसी को राज 29 से माईनस channel com 28 अब 28 यह हैं कितने हैं 28 राज्य है थिक हम आगे बड़ रहे हैं अगले पुष्णिक की तरफ रहें रिडियों को शेयर कर दीजेगा अच्छा पुदुचेरी और दिल्ली यहां दोनों जगाएं विधान सभा के चुनाओं थो कहता हैं यहां पर sexy नि're है यह जो अब पुदुचेटि है इसे यह проц oldest क्राव से यह नम कहते हैं कहां पर आंद्र प्रदेश में नीचे तमिल लडलम है यहाँ पर फुदुचेटी है फिर नीचे तमिलाडू में ही कराइकल है, कराइकल, कराइकल है, यहाँ पर है केरला, यहाँ पर है माहे, क्या है माहे, इस प्रकार फुदुचेरी जो है, आपका तीन राज्यों में फ्यला है, फुदुचेरी तीन राज्यों में फ्यला है, ठिक, किलर हुआ सब का, जोलो वी कि स्कीन पर नहीं आपने आपका वीडियो थोड़ा से पीछे चल लाओगा इसलिए आपको उत्तर लग रहाओगा पहले आया तो अनुजी आप वीडियो को भागा के रखेएगा ठीक है हम आगे बढ़ना के लिए प्रश्ण की दरब इससे बहतर अगर आपको कहीं मिल ले त ऐसे प्रश्णों को पढ़ना पढ़ेगा एक दम तोड़ तोड़ कर ठीक हम आगे बढ़ रहे हैं यार वीडियो को शेयर कर दीजेगा अगला इसको सुमेलित करना है तो जल्दी से भी लोग सुमेलित करिए पश्णी घाट जो है पश्णी घाट के अगर हम बात करें तो कैसी है उस कड़बंदी सदा बहर बन है यहां के वनों की बात करते हैं हमाना यह मना भारत है कि यह मारा भारत हो गया काम चला हो है तो यहां पर जो यह पश्चमी घाट है यह पश्चमी घाट है यहां पर एक दूसरा हो गया फिर हिमालाई प्रदेश माने ये जो चित्र है ये हिमालाई रेंज है ठीक है हिमालाई जो प्रदेश है ये हिमालाई आद्रवन है माने यहां पर क्या होगा बी का तीसरा ये हरियाणा और पंजाब माने ये हरियाणा है ये पंजाब है ये जो अपका बेल्ट है यहां पर कै और कि वन मनें पर सी का चार है चुटा नाख पूर ul gy tyre चौटा नाख नौण का पठार मढ़ है जानते चुटा नाख पूर पूर पठार कहां पर हैं यह कही बचा यहां पर आद्र पता जड़ी क्यों कि छोटा नागपुर का पठार जहारखंड में जहारखंड में यहीं से दामोदर नजी निकलती है यहाँ पर क्या होगा दी का पहला जरहाप लोग मैप में देख लिए इस चारो अस्थान कहां कहां पर हैं सब्सक्राइब नहीं दिख रहा है तीन डाड़ बिंडू प कोई डाउट है कोई समस्या है कोई भी क्लियरेंश है तो आप जरूर पूछ सकते हैं ठीक किसी कोई डाउट समस्या और वीडियो को शेयर करें दस साथियों को प्रदिन जोड़ी सेलेक्शन वाली क्लास है सरकारी सेच्छक बनाने के लिए अगर आप लोग संख्या बढ़ किसके लिए होता है दी ओडी सभी लोग फटापट कमेंट करके बताईएगा सभी साथी फटापट कमेंट करें देखिए और लेंग क्लास या नोट से संबंदीत कोई भी जान करी चाहिए तब इलने बिद्रगेश के ऑफिस पर बात कर सकते हैं कि यहां के माध्यम से मैं न आपको साइंस की क्लासेज अनिविसेवक क्लासेज आपको टेलीग्राम पर मिलेगी जो दुर्गेश सरसाच करके इलने बिद्रगेश हैं फेस्बुक पेज, इंस्टाग्राम, ट्विटर, यूटूब, इलने बिद्रगेश हैं बियोडी का मानक क्या है दिखिए इसके बा है शिल्वार्थाय जैविक ऑक्षिजन की मान किसी भी जल्ट सिस्टम में ऑक्षिजन अस्तर को मापनी के tailored के लीए हैं यह जल्ट सिस्टम में ज़िए जंटों के स्वसंद में जो अक्षिजन होती है घुल हुई अक्सिजन का मात्रा जब घटकर सोला परसंट तक पहुंच जाती है तो जिधारियों इससे परसानियों लगती है ऐसे जल को प्रदूसर जल के अंतरगर रखते हैं पेड़ पोदेता जल जलों के साथ घुल हुए अक्सिजन को जल में उपस्तित सुच में हैं यह जूनियर सुपर्टेट के लिए ही महत्तपूर है ठीक है हम आगे बढ़ रहे हैं चाहे तो इसकी स्कीन सौट कर लें आगे विश्यका सरवाधिक बेस्त समुद्री मार क्या है जूनियर सुपर्टेट प्रामरी दोनों के लिए महत्तपूर है जो भी साथी पीडियो को लाइब देख रहे हैं जल्दी से फिड़ाब करेंगे कमेंट करके दिए के पश्यका जवाब सभी लोग फटाबट करेंगे जितने लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं सभी साथी चली यहाँ पर बात करते हैं बिश्व का सरवाधित बैस्ट समुद्र जल मार क्या है सभी साथी बताईए दिखिए यह आप इस पश्यका उत्तर होगा उत्तरी अट्लांटिक मार कि यह बहुत ही बैस्त है यह उत्तरी अमेरिका की विक्षित पुरी वागों तता पश्चमी ये अद्योगी को जोड़ता है इसे हम ब्रिहद ट्रंक कहते हैं इसका एक नाम और है ब्रिहद ट्रंक मार कहते हैं स्वेज नहर जो है ये जहाज जहाजी नहर है ये क्या है जहाजी नहर ये जहाजी नहर है विश्वी की सबसे बड़ी जहाजी नहर है ये लाल सागर भूमा सागर जोड़ती है इसके लंबा अगर देखेंगे तो 165 किलो मीटर है इक इसको जी है लाल सागर को भूमा सागर ज शोट करें ओदो है ठीक ऐस के वाधित है सिम्शा फिरशन के कि Southern इसा सब्सक्राइब मशावा बंदरगा मशावा बंदरगा मशावा बंदरगा जो की लाल सागर के तड़ परिस्तित है निमने में से किस देश से संबंधित है सभी लोग फटाफट कॉमेंट करिएगा कॉमेंट करके दिये के प्रश्ण का सभी जवाब दीजेगा जितने में साथी इस वीडियो को इलनी बिद्रगेश्ट पर निसुल्क लाइब देख रहे हैं सभी लोग फटाफट कमेंट करिएगा मशाव बंदर गजो के लालसागर के तड़ परिस्तित किस देश्य स्वंधित है कि इस प्रस्ण का सही जवाब होगा डिज प्रस्ण का सही जवाब कि लिए सौदी अरभ में जिहाद है है रिजद्धा है यनम में अधन है इसे भी लाल सागर में ये भी लाल सागर ये भी लाल सागर शुमालिया यहाँ पे मोगा दीशू फौधी पशिद्ध है मोगा दीशू ये आपका हिंद माशागर में ये आपका लाल सागर में है तो इस प्रसने का जो शही बिकल्ब होगा वो आपका क्या हुगा 10 का राइट है ठीक है क्या होगा 10 प्रसने का शही जवाब होगा यार आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिये पैसा नहीं कटेगा लाइक नहीं किया तो लाइक करने के बाद अपने सभी साथियों को शेयर करिएगा चाहे फेश्बूक पे चाहे यूटूब पे जहां भी आप लाइब देख रहे हैं ये जौनपुर की सिराजे हिंसे कलास आपके लाइब चलती है अलास्का निम्लिकित में से किस देश का हिश्चा है सभी साथ ही फटा-फट कॉमेंट करेंगे कॉमेंट करने के बाद ये के पश्चन का जवाब लाइट देंगे देखे ये पहले रूस का था जहां से देखिएगा अलास्का ये पहले वर्तमान ये पश्चन का उत्तर क्या होगा? बी होगा क्या होगा? भी होगा ठीप तो यहाँ पर हमने देखा अलास्का जो पहले रूस का हिस्सा था अलास्का उत्तरी अमेरिका महादीब उत्तरी छोर पर है जिकनाप पीछे रेशर देखेंगे जहाँ पर उत्री अमेरिका महादूरी बगरेश्र आप देखेंगे ऐसे आप उत्री अमेरिका महादूरी बगरेश्र आप देखेंगे तो यह जो छित्र है यही आपका अलास्का है यही क्या है? अलास्का है उत्तर इमेरिका महादिवेगर आप ऐसे देखेंगे आपको दिखेगा यहीं आलास्का है ठीक है और उहां पे 50 राज्यों में सबसे बड़ा राज्य है आपको पता है नए अमेरिका में यू यश्य में पचास राज्य है च्छ त्यंद्र शासित छेत्र है ठीक है और सबसे बड़ा राज्य है राज्य है सबसे बड़ा है यह पचास्वा है और यह पचास्वा राज्य भी है पचास्वा राज्य है खरीदा गया था यह ठीक है समझ मारा की नहीं आप लब को ये बीडियो को सभी साथे को शेयर करिएगा रूस का पहले था कनाडा देखे कनाडा यहां पर हिस्सा है कनाडा विस्टु का सबसे कटा पटा है ग्रिनलेंड दूइप है दूइप है शबसे बड़ा शबसे बड़ा दूइप ग्रिनलेंड है ठीक है कनाडा एक देश है जिसकी राजधानी उटावा है कनाडा की राजधानी क्या है उटावा है ठीक है अब की बार एक सीट हमार गर वीडियो को शेयर करिए चा पेश्बूक पे चा यूटूब पे अगर आपको लग रहा यह एक क्लास कैसी है एक लाइन में कमेंट जरू करिएगा अगर आपको लग रहा इससे बहतर पढ़ा जा सकते है तो भी बताइगा यह इससे बहतर कोई नहीं बढ़ाएगा वही पढ़ाएगा जो इमानदारी से पढ़ रहा हो जो श्रोयम पढ़कर सिलेक्ट हो और आगे बढ़े ठीक हैं चलिए हम आगे बढ़े हैं अगले प्रश्ण की तरफ कौन सुमेलित नहीं है सबी लोग फड़ाफट कॉमेंट करिएगा निमने कित्मेश कौन सुमेलित नहीं है अब की बार एक सीठ हमार सच्चक भरती जूनियर प्रामरे की निसुल्क इलने बेद्रगेश्व लाइब क्लास है जो फेज़नूप की यूटूब पे दोनों पे च जरू जुड़िएगा रेगुलर रहेंगे सब लोग न अगर आप लोग और अच्छे रहेंगे न अच्छा चलिए बहुत अच्छा आपको थैंक्यों सभी को दिखिए इसमें से कौन सुमेलित नहीं है तीन है एक नहीं है इसके बारे में बात करते हैं सभी लोग अच्छ इसकी रजधानी नूख है इसकी रजधानी क्या है नूख है इस पर कबजा किसका है देन्मार का है देन्मार का ठीक है देन्मार के अधीन है कनाडा की रजधानी उटावा है रूस की रजधानी मासको है याद रखिएगा रूस है तो एरोप में एसिया में लेकिन इसकी र यह लिश्क इंसोट कर लिजेगा लुक डेनमार की इस प्रश्ण का उत्तर तो भी था ठीक है यहां पर लोग जराज ध्यान दीजिएगा यहां पर मैं आपको अच्छे समझाओंगा असन लोहाइस पाता उद्योग के लिए है ठीक है यह कहा है चीन में यह आपका चीन में ड उशाका यह जयापान में है यह वस्त उत्रों के लिए मास्को रूस में और यह पोर्त निर्माड उद्योग नहीं है यहां पर मास्को में रसायन मसींद्री आद्योग लगा जाते हैं ठीक है कि समझाओंगा आप लोग को चली इस प्रशने का उत्तर क्या होगा शीष का राइट एंसर है मानि जो गलत है वही सही है चली बहुत बहुत धन्यवाद आपका तो लोगों तो पूचाई एर कमकम ददद सातियों को जोड़िए हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रशने की तरफ जर्मनी का हैंबर्ग नगर कि शिप समंधित है सभी लोग फटाफट कॉमेंट करिएगा देखिए सभी लोग जो लोग इलर्नी बी द्रुगेश पर जुड़े हैं चाहे वो ऑनलाइं क्लास जूनियर सुपर टेटो प्रामरी सुपर टेटों सभी के लिए आप इलर्नी बी प्रशिद्धियर देंकि हैंबर्ग नगर जुए तहां से देखेंगा वो प्रशिधियर स्टेशएस के लिए जल्यान के लिए और हम वायुद्ध्यों से बादर करें तो 시лемे शेटल कहाँ पर है यह यूएश्वे में है अगर हम सरावद्यों की बात करें तो यह चिली देश है यह सेंटियागो एक जगह है सरावद्यों के लिए प्रशिद्ध है नगर है बहुत इंपॉर्टेंड है सेंटियागो कहाँ पर है चीली में चीली अब दच्छन अमेरिका महादीब का देश है खनी स्टेल कहाँ के लिए प्रशिद्ध है यह हूस्टन है यह कहाँ पर है यह एश्टन में ठीक है यह तिये लोग प्रकितिक गैसों के लिए है इसलिए प्रश्ण का सही बीकल्पजी होगा वह एश का राइट है जो अब को समझ माग गया जोली वीडियो को लाइब देख रहे हैं तो कमेंट कर गर के बता हैं कितने लोग ऐसे हैं जिन कोई क्लास समझ में आ रही है क्योंकि रेषक गोड़े रेस में अच्छे लगते हैं खेत में नहीं और आप लोग रेषक के गोड़े मेरा बैटा हुआ है फिर भी हमा आपको लगातार बढ़ा रहे क्यों आपकी मेरा उतधेश है एक सीट आप सभी को लेना है ठीक एक एक सिट हमार और इसी लिए आपको पढ़ना है और यह आपके जीवन की सबसे बड़ी भरती पर इच्छा है और आपको एक सिट से मकलब है बश हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्णी की तरफ किस राज़ में मैं चारो बिकलप को व्याख्या करता हूँ सबी लोग प्रधिन साड़ी नौबजे लाए बाय करिए सबी लोग subscribe करके बेल आइकन दबा लिजेगा facebook पे जी लेनी भी दुर्गेश है बुकसा टाइगर रिजर्व किस राज्ज में है देखे बुकसा टाइगर रिजर्व जो है वो पश्चिम बंगाल में कहां पर है पश्चिम बंगाल में और इसा में शिमली पाल है कौन सा है शिमली पाल है शिमली पाल असम में मानश है प्रशिद्ध है काजी रंगा कभी-कभी ने मेरी दे देता है आपने ने मेरी भी यहां का है अगरा अंचल परदेश का नाम दफा है लेकिन एकाक्ठ वहता पाक्वई यहां यहीं है यह परिच्छा मुत्र यह नाम दफार इंपॉर्टेंट है मानस काजी रंगा शिमली पाल ठीक यहां पर सत्कोशिया भी है लिखना चाहाँ तो लिख ली जेगा मैं लिखवा दे रहा हूँ सत्कोशिया भी है पस्चिम मंगाल में मुक्सा टाइगर रिजर्व है ठीक सभी को समझ मा रहा है न ठीक और टाइगर राज किसे कहते हैं टाइगर राज टाइगर पुरुस टाइगर पुरुस यह मैंने आपको पढ़ाय हुआ है इन दोनों का जवाब और कमेंट बॉक्स में दिखेएगा ठीक सभी लोग जोलू वीडियो को लाइब देख रहे हैं जी हाँ नहीं नहीं मैं गुर्मेंट टीचर हूँ वो डाइट जूनियर या प्रियामरी में हो जाए उनके लिए मैं लगातर मेहनत कर रहा हूं दिल रात एक कर दूँगा कर भला तो हो बला निशुल्क में राष्ठित में देशित में आप तक पहुचा रहा हूं इसका उतर पॉर्ष किसे कहते हैं टाइगर राज एक क सोटर में बता दे रहा हूं एक का उतर होगा मंदिर प्रदेश इसका उतर बटाएगा क्या होगा है हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रशन ठीक हम आगे बाठना के लिए प्रश्ण के तरफ इसकी इंसॉट कर लिजेगा अगला है विभिन प्रकार के जियो जन्तु पौधे यहां पर ध्यान दीजेगा सबस्यादा कहां पाए जाते हैं बहुत ही महत्रपूर है तो यहां पर दीके जीरो डिग्री है इसे हम कहते हैं भुमध्रेका क्या कहते हैं भुमध्रेका इस से दसदीगरी उपर और दस दिग्री नीचे परदेद्दिन परद्दिन दो बज़े से लेकर चार बज़े तक घंघोर वर्शा होती है जब घंघोर वर्शा के सबसे जज्यादा यहीं पाए जाती है इसलीए से हम वर्षा 1 भायोम कहते है जो जो भुमत रेखा से द्रुवों की तरफ बढ़ते हैं दोनो तरफ तो जो जय विवित्ता ओती है वो घरती है जय विवित्ताइ क्या हो कि तरह बढ़ते हैं जैवित्ता क्यों होती है घरती जाती है और दुरूब पर बर्फ है यहां पर जैवित्ता होती नहीं तो इससे आपका स्पष्ट होगा इस प्रश्ट का जो शही भी कल्फ होगा वो शी होगा हाँ कैलास सांखला को टाइगर मैन आफ इंडिया कहते हैं किलियर किजी को दिक्कात को समस्या है चली बहुत बहुत धन्यवाद आपका यूगांग जी बस लोगों को शेयर करिएगा लोगों तक पहुचाएगा क्योंकि रेश के गोड़े रेश मच्छे लगते खेत में और आप लोग रेश के गोड़े हैं फेस्बुक पेज इलनी बिद्रगेश इस्टाग्राम ट्वीटर यूटूब इलनी बिद्रगेश हम आगे बढ़ रहे हैं समझ में आगया ना कन्फूज मत हुएगा लेकि भूमत रेखा पर सबस्याता जैवी वित्ता होती है दुरूओं पर जाएंगे बर्फ रहती वहाँ पे कम है ठीक चलिए इस्टडी भी दुर्गेश सर एक चैनल आरों से वे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाके रखेगा अगला है मिनी माता घटना जो पर्यावरण के अध्यन का उदारण है किस कारण से संबंदीत है जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं सभी लोग फटाफट कमे लोग जोडएंगे कल की क्लास के लिए अगली क्लास के लिए जब देखे यहां पर इस पर उत्तर होगा सबी लोग पड़ावर पर कमेंट करेंगे बताइए गाए मिनी माता जल्प प्रदूर सौन से है यह मिनी माता जो है यह जापान से निकले हुई थी मिनी माता की खाड़ी में पाराई अफसिष्ट पदार्त की मात्रा जल में घुल जाने करण मिनी माता नगर कई बिमारीयों से मृत्त होगे इस रोग का प्रकोब इतना हुआ इसका नाम मिनी माता रखा गया इसलिए प्रश्ण का उत्तर जो होगा वो डी होगा क्या होगा डीस प्रश्ण का श्रही जवाब होगा ठीक है अगला मंगुलायड प्रजाती कहा निवास करती है मंगुलायड प्रजाती कहां पर निवास करती है जरह फटा-फट सभी लोग कमेंट करिएगा लेकिन अगर मंगुलायड की बात करें तो मंगुलायड जो प्रजाती होती ह एक बात है नाक चप्टी होती है अब बताईए किस राज्य में कहां कैसा राज्य है जहां पर नाक चप्टी होती है आँख छोटी होती है सब भी लोग फटाबर कमेंट करिएगा अब आप लोग को समझ में आजाएगा नाक चप्टी आँख छोटी कहां की होगी अगर मैं यहाँ पर भारत का मैप बना दिया है और आप से पूछा तो आप क्या बताएंगे माना यह भारत का मैप है तो कहां पर होगा नाक चप्टी लोग कहां पर केंगे सर इन चेत्र में उसे हम नेपाली लोग की नाक चप्टी होती है आग छोटी होती है तो इस पूछले का उत्तर यह होगा कि समझ मारा है सेयर करेंगे आप अपने वाटसअप के स्टेटस पर लगाएंगे माटसटव की इस्टेटस पर अपने वाटसएप ग्रॉप पर फेशबुग की स्टेटस पर फेश्बूक के टाइम लाइन पर जहां और भी जरू पूछ आएगा देखेए यहाँ पर पूछते के रल्ट मेलडू अंद्रपदेश ठीक है तो यहाँ पर कि साइथो द्रविडियन पाए जाते हैं यह काले होते हैं बाल घुबराले होते हैं साइथो द्रविडियन होता है ठीक है लेकिन पस्चिमंगल बिहार में यहाँ पर गोरी चिकने होता है यहाँ पर किवल द्रविडियन होता है किवल द्रविडियन होता है ठीक है लेकिन इस प्रशने का जो सही भी कल्ब होगा वो सी होगा क्या सब को समझ मैं है जितने वीडियो को लाइद देख रहे थे फेस्बूक पेज यूटूब पे दोनों पर अब की बार एकसिट हमार जो नोट कर रहा है मुझे भेज भी देगा हमागे बंटा के लिए प्रश्ण की तरफ इसकी इंसौट क्लिक कर लीजेगा भात कि सब्से बड़ी जन जाती कौन सी है भारत की सब्से बड़ी जन जाती कौन सी है चली आज की अखरी प्रेस नहीं है इसके बाद आची क्लास हम लोग खतम कर देते हैं आप सभी लोग online क्लास या नोट से समद्ध में इदी कोई जानकारी चाहिए तब इस नमबर पर वाट्षप करके जानकारी ले सकते हैं यह जोनपूर जनपत के सिराजे हिंसे क्लास आपके लिए पूरी तरह से मेरे द्वार या यहाँ से जुड़े रह सकते हैं निश्वल क्लास का लाव ले सकते हैं जी हाँ दो तारिक से हाँ अगला मंत हो जाएगा ना कि टेलीग्राम पर सभी लोग दुर्गेश सर सर्च करके जुड़िएगा इलनिंग भी दुर्गेश ने डिस्किप्सर उस्की लिंक है Facebook पेज इस्टागराम ट्वीटर यूटूब ले नहीं मिदुर्गेश बाद के सबसे बढ़ी जन्जाती कौंज कि बात करें तो बात के संक्या 74 लाग है अगर हम भील की बात करें तो भील 55 लाग है अगर हम संथाल की बात करें अगर हम इरूला की बात करें जो इरूला है यह तमिल नाडू के तिरुवलूर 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 पाजाती है पनिया इसका पूरा नाम है सही पनिया और हम पनियान की बात करें कि रही कियरिम में इंसर पनियान है राजी यह जंगल यह राजां के नाम से जनते हैं यह जन जाती है बन रहुत है । बन रावत है ठीक है बन रावत है इसे अब मुशहर कहते हैं यह जन जाती है यह क्या है जन जाती है सभी जन जाती है ठीक क्या आप लोग को समझ मा गया लेकिए यह सारी क्लासेच इल नहीं भी द्रगेश पर चलती है आपकी वार एक सीट हमार साधे नहुबजे आप लुग लाहिब आ जायेगा अने क्लासेच बोच चलती है यह पिट्ट सीट्ट सुपर्ट्ट लेकिन जूणियर सिच्चँ भरती और प्रामरी सुपर्टेच के लिए सच्चँ भरती के लिए आप लोग साधे नहुबजे ला को शेयर जरू करिएगा इसकी PDF की जरूत आपको पढ़ेगे तो टेलीग्राम पर जुड़िएगा Facebook पे जिलेनी भी दुरूगे तो ऐसे इसकी जरूत नहीं पढ़ेगी Class को एक से अधिक बार देखेगा एक अच्छी GS की Series आपकी त्यार हो जाएगी तो बस एक बार हैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों इतना देर तक सुना मेरा गला लगातार खराब होता जा रहा है लेकिन अच्छा लगा आप लोगों ने साथ दिया है अब की बार एक सीठ हमार आप साथ दो हम पढ़ाम देंगे आप साथ दो हम पढ़ाम देंगे बस अपना साथ यूँ ही बना रहेगा ददद साथियों को जोड़िएगा अपने WhatsApp की status पर जगह दीजिएगा मुझे बात की खुशी होगी बहुत बहुत धन्यवाद आपका यह वीडियो Facebook पेज यूटूब दोनों पर लाइब चल लए थी ठीक है आप लोग का भी बहुत बहुत धन्यवाद क्योंकि रेश के घोड़े रेश में अच्छे लगते हैं खेत में नहीं और आप रेश के घोड़े हैं मैं जोनपुर ज किसी राजे हिंद पर ठीक हैं जी है गात्रे मंद का सम्मद रीगुवेट से हैं दस लोगों को खाली जोड़ियेगा प्रदी दिन क्लास में यकीन मानी एक दिन एतिहासी क्लास होगी सिच्चक भरती लिखित परिच्छा की बाइबाइब चली जय हिंद जय भारत बंदे मात्रम अब की बार एक सिठ हमार क्योंकि रेश के गोड़े रेश मच्च लगते हैं और आपकी रेश उनसे है जो इस रेश के लिए लड़ रहे हैं चलते हैं तब जय हिंद जय भारत साथ में नोर्स बनाते चलेगा हो सके थमें भी वेज़ बाई बाई ठीक अब चलें कल मिलते हैं अगली क्लास में तब तक के लिए धेड़ सारी सुपकाम ना है